Hello friends, welcome to Ielts Mate. Guys, yes no not given reading में बहुत सारे स्टूडेंट्स को कंफ्यूज करते हैं, तो उसको लेकर मैं एक एक्सरसाइज लेकर आई हूँ। जब आप रीडिंग सॉल्व करते हो Yes No Not Given में, बेसिकली आपको उस लोकेशन पे जाना पड़ता है। नो डाउट आपको लोकेशन मिल जाती है, लेकिन आप फंसते वहाँ पे हो जहाँ पे आपको कन्फ्यूजन हो जाती है कि येस आएगा, नो आएगा या नॉट गिवन आएगा, या फिर स्पेशली नो या नॉट गिवन में। तो यहाँ पर मैं जो टेक्स्ट लेकर आई हूँ तो उसमें आपको लोकेशन तो नहीं ढूंढनी पड़ेगी, बिकॉज लोकेशन आपके पास ही है और 99% स्टूडेंट्स को लोकेशन मिल जाती है, तो आपका टाइम सेव होगा। आपको सिर्फ प्रैक्टिस करनी है, आपको ये देखना है कि आपको Yes No Not Given की कितनी नॉलेज है। इस वीडियो में आप ये चीज़ जो है समझ सकते हो। अगर आपके तीनों क्वेश्चन सही हैं, इट मीन्स आपका ऑलमोस्ट जो है, जो क्लैरिटी है वो अच्छी है Yes No Not Given को लेके। तो लेट्स सी, पहले हम क्वेश्चन को ही रीड करेंगे। Richard did not live in England while he was a king. तो रिचर्ड इंग्लैंड में नहीं रहा था जिस जिस दौरान वो किंग था, जब वो किंग था तो वो इंग्लैंड में नहीं रहा था। और यहाँ पे क्या लिखा है, Richard the lion heart the king of England had spend much of his reign outside England. अब मतलब आपको यहाँ पर टिप्स भी साथ साथ ही मिलेंगे कि अब वो यहाँ पे कह रहा है आउटसाइड इंग्लैंड, जो कुछ स्टूडेंट्स देखेंगे कि वो इंग्लैंड से बाहर आया था और did not live in England, तो वो कर देंगे इसको येस, लेकिन ये गलत हो जाएगा। क्यों? अब यहाँ पे टिप ये है कि हमेशा मैं ये कहती हूँ कि सबसे बड़ा टिप ये है जो कोई नहीं बताता कि इसमें हंड्रेड परसेंट सेटिस्फैक्शन होनी चाहिए, तभी आपका येस या तभी आपका नो लगेगा। अब यहाँ पे क्या है, डिड नॉट लिव मतलब इंग्लैंड में नहीं रहा था जब वो किंग था, लेकिन क्या आप हंड्रेड परसेंट कह सकते हो? उसने बोला है मच ऑफ हिज रीन उसने बाहर इंग्लैंड के गुजारी है। रीन का मतलब क्या होता है? तो यहाँ पर अगेन वोकेबलरी की इंपॉर्टेंस आ जाती है। मैं हमेशा कहती हूँ कि टिप्स आप जितने मर्जी कर लो, ट्रिक्स आप जितने मर्जी कर लो, वोकेबलरी अगर आपको मतलब कुछ किसी वर्ड में अटक जाते हो तो कौन आके बताएगा, नो बडी। तो इसलिए मैं कहती हूँ वोकेबलरी हमेशा डेवलप करते रहो अपनी। रीन का मतलब होता है कि अपना जो काल है, जिस जिस समय में कार्यकाल समझ लो कि जिस समय में वो किंग था उस टाइम पे वो ज़्यादातर उसने कहा कि इंग्लैंड से बाहर आया। तो आपको डिड्यूस करनी होती है चीज़ें, मतलब कंक्लूड करनी होती है कि आप सोच सकते हो। पहले क्वेश्चन को देखो ही मत, आप सोचो यहाँ पे कि अच्छा ज़्यादातर वो इंग्लैंड से बाहर रहा है, इट मीन्स कुछ तो टाइम है उसकी रीन में ही, मच ऑफ हिज रीन मतलब ज़्यादातर रीन का वो अपने इंग्लैंड के बाहर आया, लेकिन कुछ तो है, इट मीन्स वो अंदर ही रहा है ऑब्वियसली, और तो कहीं नहीं जाएगा, या तो बाहर या अंदर, और तीसरी कोई जगह नहीं है। तो इट मीन्स वो रीन के अंदर अपनी रीन में यानी अपने कार्यकाल में इंग्लैंड में रहा है। लेकिन क्वेश्चन क्या कह रहा था कि वो बिल्कुल ही नहीं रहा। यहाँ पर क्वेश्चन में अगर मैं येस लगा देती हूँ तो इट मीन्स वो मैं कहूँगी कि वो बिल्कुल ही नहीं रहा, लेकिन वो तो यहाँ ये यहाँ पर हमने कंक्लूड कर लिया ना कि वो रहा है, कुछ तो रहा है टाइम, तो इसलिए क्वेश्चन यहाँ पर क्या आ जाएगा, नो। अब नोट गिवन भी नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? आप देखो कि हमें पता चल चुका है तो हम नॉट गिवन कैसे कह सकते हैं। नॉट गिवन तो कब कहेंगे जब हमें पता ही नहीं चल रहा, लेकिन हमें तो यहाँ से पता चल गया कि ज़्यादातर वो इंग्लैंड के बाहर रहा है, लेकिन अगर ज़्यादातर रहा है तो थोड़ा बहुत कहाँ रहा होगा, अंदर, तीसरी कोई जगह नहीं है, या तो बाहर या अंदर, तो it means थोड़ा बहुत वो अंदर रहा है, वो मैंने खुद डिड्यूस करना है, खुद उसको समझना है, तो वो सीधी बातें नहीं कहेगा क्वेश्चन आपसे, ये चीज़ होती है। तो ये आंसर नो है, not given नहीं है, क्योंकि मुझे तो पता चल चुका है कि वो रहा है उसके अंदर, अपने, अ, इंग्लैंड के अंदर अपनी रीन में रहा है। Now second question is Richard was a better king than John. Richard John से बेटर किंग था। अब यहाँ पर भी देखना क्या कन्फ्यूजन होती है आपको, पढ़ते हैं इसको। रिचर्ड और जॉन की बात हो रही है, रिचर्ड बेटर था वो कह रहे हैं, ठीक है, लग रहा है बेटर था। Richard was a was considered a good king, अच्छा था रिचर्ड, एक अच्छा किंग था। In nine eleven ninety nine Richard did died, sorry यहाँ पे डाइड है, died and his brother John became king. अब इसके बारे में मुझे कोई नेगेटिव चीज़ नहीं मिली रिचर्ड के बारे में ज़्यादा। रिचर्ड मर गया और उसकी बजाय उसका जो जॉन है वो किंग बन गया। John continue to fight in France and he kept losing the battles. अब जॉन की बात आई तो मैंने देखा जॉन अपनी लड़ाइयाँ हारे जा रहा है, बैटल्स हार रहा है। He needed more money so his government demanded more taxes ruthlessly. अब उसे पैसा चाहिए था क्योंकि वो लड़ाइयाँ हार रहा था, तो उसकी गवर्नमेंट ने रथलेसली, निर्दयता से टैक्स लगाने शुरू कर दिए कर दिए, ठीक है। अब बैरन पढ़ लेते हैं एक बार इसको भी। बैरन्स, बैरन होता है कि वो जो है इंग्लैंड में कोई पावरफुल पीपल होते हैं सोसाइटी के, उन्हें बैरन्स कहते हैं। बैरन बिकेम अनहैप्पी। अब इस जॉन से वो अनहैप्पी हो गए कि ये बंदा बैटल्स भी हार रहा है, टैक्स लगा रहा है, तो वो उससे नाखुश हो गए विद जॉन एक्सप्लॉइटिंग देम, कि उन्हें लगा जॉन उनको एक्सप्लॉइट कर रहा है, उनका गलत यूज़ कर रहा है। दे रेबल्ड, वो लड़े, कौन? Barons, and took over London. फिर इन्होंने लंदन को टेक ओवर कर लिया और फोर्स जॉन टू नेगोशिएट, उन्होंने जॉन को फोर्स किया कि वो बातचीत पर आए। तो अभी सिर्फ इतना पढ़ा, लेकिन अभी हमें पता क्या चला, अब यहाँ पर भी आप डिड्यूस करने लग जाओगे, जैसे मैंने बोला कि आपको निष्कर्ष निकालना है, खुद कंक्लूड करना है। तो अब यहाँ पर क्या करेंगे हम, वही प्रिंसिपल अगर यूज़ करें तो जॉन ने अपनी बैटल्स भी हारी, उसने टैक्स भी लगाए, उससे लोग अनहैप्पी भी हो गए। तो अब हम क्या करेंगे, स्टूडेंट क्या करेगा, वो खुद ही लगा लेगा यस रिचर्ड ही बेहतर बेहतर था भाई उससे तो, उससे तो रिचर्ड रिचर्ड ही मुझे बेहतर लग रहा है जितना मैं पढ़ रही हूँ। लेकिन अब इसमें कंक्लूड करने में एक तो यहाँ पे मैंने ठोस फैक्ट निकाला था कि अगर आउटसाइड नहीं है तो अंदर होगा, ऑब्वियसली तीसरी कोई जगह नहीं है, तो वो तो ठोस फैक्ट था, वो तो प्रूफ है। लेकिन यहाँ पर मुझे ये बताओ, अब मैं कैसे कह सकती हूँ कि रिचर्ड इससे भी बुरा नहीं था? हो सकता है, क्योंकि मेरे पास यहाँ पे इन्फॉर्मेशन रिचर्ड को लेके तो आई ही नहीं, तो मैं कैसे कह सकती हूँ? पहली बात तो ये, ठीक है। अब दूसरी बात, अगर मान लो रिचर्ड को भी और अच्छा अच्छा दिया होता कि कहा भी होता इन्होंने कि रिचर्ड ठीक था बंदा, इन्होंने गारंटी के साथ यहाँ लिख दिया होता, तो भी, तो भी जॉन के बारे में मुझे सिर्फ दो चीज़ें पता है कि एक तो उसने लड़ाइयाँ हारी और दूसरा टैक्स लगाए जिससे लोग अनहैप्पी थे। लेकिन हो सकता है कि वो सोशल पर्सपेक्टिव से अच्छा हो। यहाँ पर मतलब बहुत सारे अभी रह जाते हैं क्वेश्चन मार्क कि वो बंदा लोगों के साथ कैसा था मुझे नहीं पता, वो अपने, अ, प्रजा के साथ कैसा बिहेव करता था, उसने रूल्स कैसे बना रखे थे, उसके रूल्स कैसे थे, वो, अ, वो पर्सन कैसा था, कैरेक्टर उसका कैसा था। मुझे तो यहाँ से सिर्फ दो ही चीज़ें पता चल रही हैं, तो मैं कंक्लूड यहाँ नहीं कर सकती। क्यों नहीं कर सकती? क्योंकि मैं ठोस मतलब उसके साथ गारंटी के साथ नहीं कह सकती, क्योंकि जो भी गारंटी के साथ कहेगा आप में से मैं उस उन्हें ये क्वेश्चन पूछूँगी कि आपको पता है उसने रूल्स कैसे बनाए थे, क्या आपको पता है कि वो अपनी प्रजा के साथ कैसे बिहेव करता था। ये सारी चीज़ें क्वेश्चन मार्क रह जाते हैं। इसीलिए चाहे रिचर्ड है चाहे जॉन है, मैं नहीं कह सकती कौन सा बेटर है। तो येस नहीं आएगा। रिचर्ड को मैं बेहतर नहीं कहूँगी, चाहे उसने लिखा हुआ है रिचर्ड अच्छा था, हो सकता है जॉन, अ, उससे भी अच्छा बिहेव करता हो। तो अच्छे के मतलब ना यहाँ पे एक दूसरी बात है कि अच्छे के बहुत सारी जो है डेफिनेशंस होती हैं। अब किस वे में वो अच्छा कह रहा है, अब वो मान लो बैटल्स लड़ने में कह रहा होता कि यहाँ पे कह रहा था कि इसने कोई बैटल नहीं हारी और इसने बहुत सारी हारी है, तो मैं कह देती कि येस रिचर्ड जो है अच्छा था if in the perspective of learning better, from the perspective of fighting the battles पूरा लिखा होता। लेकिन यहाँ मुझे पता ही नहीं किस वे में वो अच्छा कह रहा है, तो मैंने नॉट गिवन लगा दिया। तो अब एक चीज़ आपको यहाँ पे पता चली होगी कहाँ पे आपने डिड्यूस करना है, कहाँ पे आपने अपना दिमाग लगाना है, कहाँ पे आपने अपना दिमाग नहीं लगाना, ये चीज़ है। यहाँ पे मुझे हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह सकती थी कि यहाँ तो इंग्लैंड के अंदर अगर वो बाहर नहीं रहा, कुछ टाइम बाहर नहीं रहा, कुछ बहुत टाइम बाहर रहा है, तो जो थोड़ा सा टाइम है ऑब्वियसली अंदर होगा, ऑब्वियसली अंदर होगा। लेकिन यहाँ पे मैं गारंटी के साथ कुछ नहीं कह सकती थी। मुझे जॉन के बारे में बुरी बातें पता है, लेकिन ये तो नहीं पता कि जॉन की मतलब अच्छाइयाँ क्या थी या फिर वो कुछ चीज़ों में अच्छा भी तो होगा। John was not successful at the war. अब यहाँ पे भी कुछ कन्फ्यूजन आती है, स्टूडेंट पढ़ चुके होते हैं, यहाँ, यहाँ तक आकर वो पढ़ चुके हैं कि जॉन ने, अ, केप्ट लूजिंग, वो हारता ही रहा बैटल्स। लेकिन अब इसे देख के हम क्या करेंगे, मतलब स्टूडेंट क्या लगा देंगे कि नॉट सक्सेसफुल, ठीक है वो तो हारता ही रहा। लेकिन अगेन मैं क्या कह रही हूँ, हंड्रेड परसेंट सेटिस्फेक्शन है, इस सेंटेंस में भी हंड्रेड परसेंट सेटिस्फेक्शन होनी चाहिए। John was not successful at war, wars नहीं लिखा, इसका क्या मतलब है, वॉर्स नहीं लिखा, यहाँ पे बैटल्स था। It means ये आमतौर पे कह रहा था कि बैटल्स वो हारता रहा, लेकिन यहाँ अगर सिंगुलर वॉर है, इसका कहने का ये मतलब था कि वो एक वॉर पर्टिकुलर किसी वॉर की बात कर रहा है जो हुई होगी। फिर आपको ढूंढनी है वो वॉर कौन सी है, वॉर्स की बात नहीं है। तो यहाँ पे हमने देखा कि बैरन्स ने रेबल किया था, बैरन्स लड़े थे, रेबल पता होगा आपको मीनिंग मीन्स लड़े, और उन्होंने टेक ओवर कर लिया लंदन को। It means John हारा, कोई अगर दूसरी पार्टी टेक ओवर करती है तो it means जो अपोजिट है वो हारा होगा, ये आपको पता चल जाना चाहिए बहुत सारे एपिसोड्स जो इस तरह के आते हैं देखकर। और फोर्स्ड जॉन टू नेगोशिएट, इन्होंने जॉन को नेगोशिएट करने पे मजबूर भी कर दिया, बातचीत पर ले आए जॉन को। तो it means यही है कि ये बैरन्स जीत गए होंगे और जॉन हार गया होगा। तो यहाँ पर अब यस सही है।
अब आप ये देखकर यस लगाना है, आपने ये देखकर यस नहीं लगाना। यहाँ पर भी जॉन हार गया इसीलिए आप यस लगा रहे हो, क्योंकि हम एक पर्टिकुलर वॉर की बात कर रहे हैं। हंड्रेड परसेंट सेटिस्फैक्शन मतलब कि इसके एक एक वर्ड को सेटिस्फाई कर रहा है तो मैं यस लगा रही हूँ, इसके एक एक वर्ड को सेटिस्फाई कर रहा है। तो ये कुछ चीज़ें थी जो मैं क्लियर आउट करना चाहती थी। अगर आपको चाहिए ऐसी exercises yes no not given पे यू कैन कमेंट. इससे क्या होगा, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी आपको वो टेक्स्ट ढूंढने में और आपकी एक्सरसाइज भी हो जाएगी। Yes, thank you.